अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका? होप सब ठीक होंगे। और आ गई है जी आज की रूटीन मेरी कि मैंने क्या क्या किया और क्या क्या बनाया। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें। Thank you so much.
जी तो ये बज रहे हैं सुबह के दस और काम वाली मेरी काम करके चली गई है। फिर जी मैं नाश्ता बनाने लगी, बच्चे सोए हुए थे और अंडा बनाया, प्याज टमाटर नहीं था, नहीं सॉरी हरी मिर्च और टमाटर नहीं था, प्याज के साथ मैंने जी बनाया है अंडा, चार अंडे बनाए हैं प्याज के साथ। और मैंने इसमें आज यूज़ की है थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च जो होती है और साथ जी सफ़ेद मिर्च। अब मैं इसका बनाती हूँ नाश्ता, चाय भी रेडी होगी, बस इतना सा हमारा नाश्ता होता है। और फिर जी मैं चली गई किचन में। किचन में जी ये मैं अब बना रही हूँ नमकीन गोश्त, दोपहर के लिए इसको रख दूँगी और फिर हम तैयार होने चल जाएंगे। सिंपल जी गोश्त लिया है, आप कह सकते हैं ये होगा ढाई तीन के जी, काफ़ी सारा माशाल्लाह। और अदरक लहसुन आप तीन टेबल स्पून भर के डालें, तीन डाल लें, चार डाल लें, कोई मसला नहीं। और मैंने वन टीस्पून जो है वो नमक डाला है और काफ़ी सारी यानी कि पचास जो हैं वो बीच में मैंने काली मिर्चें साबुत डाल दी हैं। नमक जो है आप बहुत कम रखें। और ये तकरीबन आप कह सकते हैं कि वन के जी से थोड़ा सा कम जो था दही था, ये मैंने डाल दिया। इसमें कोई पानी शानी नहीं डालेंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से और बॉयल आने का वेट करेंगे। या आप देखेंगे कि सारा पानी कितना सारा हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लें और नमक आप इसमें कम डालें तो बहुत ही ज़बरदस्त ये बनता है नमकीन गोश्त। और ये जी रेसिपी है जी मेरी मदर इन Law की। अब वो नहीं है इस दुनिया में, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। जब भी मैं बाहर होती थी तो हमेशा मैं उनसे पूछ के, दो तीन बार तो उनसे पूछ के बनाया और फिर जी मैं उनकी रेसिपी फॉलो करती थी और सिंपल ऐसे ही बनाती थी। कुटी हुई काली मिर्च आप एंड में डाल सकते हैं, लीमू के साथ सर्व करें। बहरहाल जी मैं ऐसे ही बनाती थी। अब ये देख सकते हैं मैंने इनको कवर नहीं किया और बॉयल आने तक वेट किया और इतना सारा पानी जो है गोश्त ने और दही ने छोड़ दिया। अब जी हम इसको कवर कर देंगे फोर्टी फाइव फिफ्टी मिनट जितने भी लगें और उसके बाद जी हम चले जाएंगे खुद तैयार होने। और जो आग है वो बिल्कुल लो कर दें, ठीक है। बेसी दही में गलेगा और काली मिर्च का ही टेस्ट आएगा और सॉल्ट इसमें आप कम डालें। अगर आपको आ, कम लगे अगेन, यानी जब आप चेक करें जब ये गल जाए तो आप और ऐड कर सकते हैं, वरना ये ज़्यादा हो जाता है हमेशा। ये जी मैंने इसको कवर किया और मैं
आ गया है जी महरिश का ड्रेस इस तरह से कुछ,
अस्सलाम वालेकुम, Eid मुबारक।
इसका भी ड्रेस इस तरह से है जी, सेम सेम थे, इस तरह से अम्ब्रेला फ्रॉक में है और यहाँ पर जो है वो डोरी लगी हुई है फिटिंग के लिए और गला इस तरह से है इसका कुछ, और बाजू में इसके नहीं लगी हुई डोरी क्योंकि जी कपड़ा कम हो गया था और इसका नहीं लगाई थी, बाकी दो फ्रॉक्स में लगी हुई है।
कैसा लगा आपको फ्रॉक?
बहुत अच्छा है।
Thank you so much कर दो।
Thank you so much for watching.
तैयार होके बैठी हुई है और ये बैठी क्या कर रही है जी, ये बना रही है अपनी पिक्चर्स। ये मेकअप शेकअप उतार के क्या कर रही हो?
पिक्चर खींच।
ओए होए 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 होए, इतनी प्यारी मेरी बेटी प्रिंसेस। कितनी पिक्चर्स खींची हैं?
अभी तक मैं आपको दिखाती हूँ। एक ये, एक ये, एक ये, एक ये
वाह, आप तो बहुत है।
और एक और ये,
ओह नो,
और उसके बाद और एक और खींची।
हाय मेरी बेटी के सारे दांत ही टूट चुके हैं। देखिए कितनी प्यारी है मेरी बेटी, माशाल्लाह। जरूर बोलना है सबने माशाल्लाह माशाल्लाह। क्यों जुएं तो नहीं पड़ गई? <laughs> पाकिस्तान में बहुत ज्यादा पड़ती हैं वैसे, आपको तो नहीं पड़ी अभी तक? हम्म, वजह क्या है?
बोलो वजह क्या?
क्या वजह?
वजह क्योंकि हम लोग रहते हैं इसमें, इसी
किसमें? <laughs> इसी में? नहीं जी, वजह ये नहीं होती, वजह ये होती है कि आप साफ सुथरे रहते हैं, नहाते हैं और बाहर गली वाले बच्चों के साथ खेलते नहीं हैं। हम्म?
हम्म।
महक बतूल का ड्रेस, हम तीनों के सेम सेम ड्रेस थे और ये कुछ इस तरह से लग रही है। और हमारे कमरे की सारी मेंटेनेंस होने वाली है। ऐसे है सेम सेम जी, मेरा और महक का जो है वो सेम ड्रेस था। कैसा लगा ड्रेस? और ज़रूर बताएं जी हम लोगों के ड्रेस कैसे थे। और प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। बहुत ओपन खुला से सिलवाया क्योंकि बच्चे बड़े हो रहे होते हैं और ड्रेस जो हैं वो छोटे हो जाते हैं और फिर हमें देने पड़ते हैं, हमें देने नहीं होते। जी तो अस्सलाम वालेकुम, Eid मुबारक। सेकंड डे का मेरा ये वाला ड्रेस था जिसकी कुछ इस तरह से डिटेलिंग थी। ये फुल कपड़ा था और यहाँ पर जो है वो इस तरह से मैंने लगाई थी डोरियाँ बनवा के। और जी ये यहाँ पर भी डोरी लगी हुई है फिटिंग के लिए, वैसे ही ओपन खुला था। और गला भी इसका इस, इस तरह से कुछ था जी, यहाँ पर डोरी है और फुल अम्ब्रेला फ्रॉक था। नीचे हमने ट्राउज़र बाज़ार से लिए थे और शूज़। और जी इस तरह से मैं हो गई हूँ रेडी। मेरे फूल नहीं ख़राब हुए थे, Eid वाले दिन आए थे। और ये रिंग्स जी मैंने दुनियापुर से ही ली हैं और कुछ जो है वो पाक स्टाइल डॉट से मैंने ऑर्डर की हैं क्योंकि आजकल ये बहुत ज़्यादा चल रही हैं, बहुत ज़्यादा इन है। ठीक है जी, अब मैं आपको शूज़ वगैरह भी दिखाती हूँ इसके सब कैसे से शूज़ थे जी। ओवर लुक इसका ये था, इस तरह से ये जो फ्रॉक था मैंने जीन्स पे पहनने के लिए। और टाइट्स कैसा है ये हम तीनों का है जी, हम मेरी बड़ी बेटी का भी और मेरा भी और मेरी छोटी बेटी का। फूल देख सकते हैं मेरे अभी भी फ्रेश हैं क्योंकि मैंने इनको फ्रिज में रखा हुआ था। इतने फ्रेश नहीं हैं लेकिन अच्छे हैं। और ये आ गई है जी नेल पॉलिश, रिंग्स और उसके बाद जी मैं आपको शूज़ दिखाती हूँ। ये हैं जी शूज़, देखें कितने अच्छे मैचिंग हो गए हैं। बहरहाल ये अभी मेरी दर्जनों के पास ही था और जब मैं शूज़ लेके आई, लेकिन बहुत अच्छे मैचिंग हो गए हैं। ज़रूर बताएं जी कैसे लगे। और
और जी ये हैं जी पिक्चर्स जो महरिश ने जो है वो क्लिक की थी। मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। हमेशा मोबाइल जब खोलते हैं तो गैलरी की यही हालत होती है। देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह घर में रौनक बहुत होती है बच्चों के साथ। और ये आ गई जी मेरी बड़ी बेटी। और उसके बाद जी हमने किया लंच प्लस डिनर, जो भी आप कह सकते हैं। इस तरह से ये कुछ बना था। नमकीन गोश्त हमारे घर में बहुत ज़्यादा खाया जाता है। हम Eid पे तीन दिन भी Eid नमकीन गोश्त बनाएं तो हम हम में से किसी का भी जो है वो दिल नहीं भरता, क्योंकि बहुत लाइट वेट बनता है और बग़ैर ऑयल के बनता है और बहुत जल्दी हज़म हो जाता है। उसके बाद जी चाय पी हमने शाम में। नीमको लेके आए मेरे हस्बैंड बाहर से, gulab Jaman लेके आए, फ्रेश फ्रेश बहुत ज़बरदस्त से थे। और जैसे कि आपको पिछली वीडियोस में पता है कि मुझे बहुत पसंद है gulab Jaman, बिस्किट्स थे। और चाय जी हम सब ने साथ मिल के पी और ख़ूब सारी बातें की। Eid पे यही होता है कि एक साथ बैठ जाएं, बातें करें और चाय हमने इस तरह से जी इंजॉय की। फिर जब हम सब थे तो हमारे बिल्ले बिल्लियाँ कहाँ दूर रह सकते थे। ये देखें जी, और इस टाइगर को पता नहीं क्या दुश्मनी है मेरे साथ कि जो मैंने खाना है ना, बेशक मैं gulab Jaman खाऊं या निमको खाऊं, वो इसने खाना ही खाना है। खैर जी इसने मोपली भी खाई निमको की, और उसके बाद ये मेरे पास आ गया। ये देखें जी, अब ये gulab Jaman मैंने नीचे डाला है और ये खा गया है इसको नम नम करके। बहुत रौनक लगी हुई है, लेकिन गंद भी बहुत मारते हैं। खैर माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको भी सेहत दे। जानवर जो होते हैं ना वो घर में होते हैं जब तो बहुत सारी बलाएं जो हैं अपने सर पे ले लेते हैं। और ये तो बहुत क्यूट सा है, आजकल थोड़ा सा कमज़ोर हुआ हुआ है, नो आइडिया क्यों। कुर्बानी का गोश्त वोश्त भी खा रहा है, लेकिन यह है कि मैं भी ये लंबा और बड़ा हो रहा है, इस वजह से हमें थोड़ा सा ये वीक लग रहा है। और ये आ गई जी दूसरी बिल्ली, इसकी तो आंखें गंदी मंदी रहती हैं। खैर चलें जी, ये भी खा रही है gulab Jaman जो टाइगर ने छोड़ा है।
Thank you so much for watching again जी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें।